नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल technicalmasti में, जहां करते हैं हम सेटों की अनबॉक्सिंग। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में भी दो स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग करेंगे हम एक साथ, जहां हमारे पास पहला स्मार्टफोन है आईटेल का WISH A41PLus, वहीं दूसरा हमारे पास intex का cloud string v2.0। दोनों स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग करते हैं एक साथ और दोनों का डिस्प्ले साइज बताएं तो 5 इंच की डिस्प्ले और 2 GB RAM और 16 GB रोम के साथ दोनों सेट आपको मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, दोनों की अनबॉक्सिंग करके दोनों में देखते हैं क्या क्या डिफरेंसेस हैं और डिज़ाइन दोनों का कैसा है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो यहाँ पर जो सब्सक्राइब का बटन है इसे ज़रूर दबा दें और बगल में बेल आइकन की घंटी को भी दबा दें ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो फ्रेंड्स, बिना समय गवाए वीडियो में बढ़ते हैं आगे और दोनों सेटों को खोलते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे सामने दोनों स्मार्टफोन हैं आईटेल और intex के, जिसमें पहला फ़ोन है आईटेल का WISH A41PLus, जो कि 4G VoLTE है, 2 GB RAM है इसमें और स्मार्ट की दी गई है। स्मार्ट की में आपको फिंगरप्रिंट नहीं मिलेगा, आप इसमें कुछ भी ऐड कर सकते हैं, शॉर्टकट मतलब फ़ोटो खींचना, बाकी कॉल उठाना और म्यूज़िक का शॉर्ट की भी बना सकते हैं, आप अपने इच्छा अनुसार मैनुअली ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह की पैकिंग में आपको यह देखने को मिलेगा। यहाँ नीचे की साइड आपको ये IMEI number देखने को मिलेंगे, ऊपर की साइड आईटेल और बॉक्स है कुछ इस तरह का, जी पीछे लिखी गई है इसकी डिटेल्स, जिनको पढ़ के सुनाता हूँ मैं आपको। इसमें 5 इंच की डिस्प्ले है, 2 GB RAM, 16 GB रोम है और आप इसकी एक्सपेंडेबल मेमोरी को 32 GB तक बढ़ा सकते हैं। 1.3 GHz quad core processor और स्मार्ट की दी गई है इसके बैक साइड में, जहां फिंगरप्रिंट दिया जाता है। वहीं बैटरी की बात करें तो यहाँ पर 2400 mAh की इसमें बैटरी दी गई है। एंड्रॉयड 6.0 मार्शमेलो में यह मिलेगा। 5 मेगापिक्सल रियर और 5 मेगापिक्सल इसमें फ्रंट कैमरा, दोनों के साथ फ्लैश आपको मिल जाएगा। बाकी 4G VoLTE है और ड्यूल सिम है इसमें। तो वहीं आप intex क्लाउड की बात करें तो intex cloud string यहाँ पर कुछ इस तरह की डिज़ाइन के साथ दिया गया है। इसमें आपको 2.5D का कर्व ग्लास डिस्प्ले में मिलेगा। बैक साइड देखें तो यहाँ पर दिया गया है, इसमें 5 इंच की HD display है, 1.3 GHz quad core processor, 2 GB RAM, 16 GB इसमें रोम दी गई है। 8 मेगापिक्सल इसमें रियल कैमरा दिया गया है और 5 मेगापिक्सल इसमें सेल्फी कैमरा दिया गया है। एंड्रॉयड 5.1 लॉलीपॉप में यह मिलेगा। बाकी इसमें Mirror ग्लास फिंगरप्रिंट भी दिया गया है, जो कि इसका स्पेशल फीचर दिया गया है। 32 GB तक आप इसकी एक्सटर्नल मेमोरी को एक्सपेंडेबल कर सकते हो। 2200 mAh की इसमें बैटरी है। आप जल्दी से दोनों सेटों को करते हैं अनबॉक्स और दोनों सेटों के लुक को देखते हैं कि दोनों सेट कैसे हैं।
तो यहाँ पर हमने दोनों सेटों के बॉक्स को कर दिया है अनबॉक्स। तो फ्रेंड्स, पहला है itel का WISH A41 Plus। तो मोबाइल है, इसमें मोबाइल को रखते हैं एक मिनट के लिए साइड और देख लेते हैं बॉक्स कंटेंट में हमें क्या क्या इसके अंदर मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर डाटा केबल जो कि इस तरह की है, यहाँ पर एक डाटा केबल मिल रही है हमें, और यहाँ पर हैंड्स फ्री, और यहाँ पर मिल रहा है एक 5 वोल्ट का चार्जर जो कुछ इस तरह का दिया गया है चार्जर। यहाँ पर हमें एक बैटरी भी मिल रही है जो कि 2400 mAh की बैटरी है। देख सकते हैं यहाँ पे 2400 mAh की itel A41 की battery, warranty card, quick card सब कुछ इसमें आपको मिल रहा है। और एक फ्लेक्सिबल कवर जो कि बहुत अच्छा कवर है, एक ट्रांसपेरेंट फ्लेक्सिबल कवर इसमें आपको मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, अब देखते हैं सेट को। तो सेट है कुछ इस तरह का डिज़ाइन में आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ बाहर से ये लेमिनेशन है तो इसको हटा देते हैं हम। तो अब है ये सेट का डिज़ाइन। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमें फ्रंट में फ्लैश लाइट भी देखने को मिल रही है, जबकि फ्रंट में 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। नीचे नेविगेशन की दी गई है, राइट साइड में पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर दोनों साथ दिए गए हैं। अपर साइड में देखें तो यहाँ पर सिर्फ हेडफोन का जैक लगाने के लिए दिया गया है, और बॉटम साइड में देखें तो यहाँ पर हमें चार्जिंग जैक और माइक दोनों साथ में देखने को मिल जाएंगे। बाकी बैक साइड का देखें तो बैक साइड यहाँ पर स्मार्ट की है जो कि प्रेस भी होती है, तो इसमें आप कुछ भी ऐड कर सकते हो, शॉर्टकट को ऐड कर सकते हो, चाहे इससे कॉल भी उठा सकते हैं। तो बैक साइड में 5 मेगापिक्सल का rear camera with LED flash light दिया गया है, स्पीकर दिए गए हैं इस साइड यहाँ पर, और बाकी फ़ोन का लुक डिज़ाइन कुछ इस तरह का है। करते हैं इसमें बैटरी को इंसर्ट और इसको करते हैं हम ऑन, और तब तक नज़र डालते हैं intex के cloud string v2.0। तो फ्रेंड्स, दोनों सेटों को कर दिया है हमने ऑन। तो फ्रेंड्स, देखते हैं दोनों सेटों की डिस्प्ले को। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का intex की डिस्प्ले काफ़ी क्लैरिटी के साथ दिख रही है, वहीं itel की भी क्लैरिटी है पर थोड़ा मंदी लग रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों डिस्प्ले में डिफरेंस। तो intex का 2.5D curve glass display को काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है। बाकी दोनों के कॉन्ट्रास्ट को एक बार फुल कर देते हैं, और अब देखिए यहाँ पर दोनों की डिस्प्ले कुछ इस तरह से दी गई है। बाकी दोनों के आइकन देखें तो यहाँ पर आइकन में कुछ इस तरह के आइकन मिलेंगे और फालतू की ऐप से पूरा भरा हुआ मोबाइल हमको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको यहाँ पर फालतू की ढेर सारी ऐप मिल जाएंगी जिनका हमें कोई यूज़ भी नहीं होगा, पर ज़बरदस्ती ठूस दी गई है, जो कि ये बहुत गलत किया जाता है। आप बताना कमेंट बॉक्स में कि आपको ये फालतू की ऐप पसंद है, क्योंकि जब हमें प्ले स्टोर में आईडी बनानी है तो हम अपनी इच्छा अनुसार अपनी पसंद की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं ना।
देखिए यहाँ पर बेमतलब का T20 cricket game दिया गया है, यूसी मिनी दिया गया है, क्या क्या नहीं दिया गया है। दोनों सेटों में अपार भंडार किया गया है। डालते हैं कैमरे पे दोनों के नज़र, तो कैमरा दोनों का देख सकते हैं हम। intex का 8 मेगापिक्सल का कैमरा और यहाँ पर itel का 5 मेगापिक्सल कैमरा। तो कुछ इस तरह के दोनों के कैमरे देखने को मिलेंगे हमें। दोनों के कैमरे लगभग काफ़ी अच्छे हैं दोनों के। आप देख सकते हैं वीडियो में कि आपको कौन सा कैमरा ज़्यादा बेहतर लग रहा है। यह है itel का A41 Plus और यह है intex का cloud extreme V2.0। तो फ्रेंड्स बाकी सेटिंग कुछ इस तरह की है और देख सकते हैं आप सेटों का डिज़ाइन, डिस्प्ले की डिज़ाइन सब कुछ दिखा दिया है। बाकी अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आपको सेट कैसा लगा और क्या क्या खामियां हैं और क्या क्या अच्छाइयाँ हैं, सब कुछ आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक धन्यवाद।